अब बारी है फिल्मी, खबर नामा की एक्टर रनबीर कपूर का कहना है कि फिल्म प्रमोशन के लिए पैंट भी उतार सकता हूँ इस भी आशोक चाचा कहना है ए पागला, अरे अगर फिल्म प्रमोशन में पैंट नहीं उतारेगा तो फिल्म लोगों तक नहीं पहुंचेगी अब जब फिल्म लोगों तक नहीं पहुंचेगी तो प्रडूसर का पाएंट अच्छा दूलू उतर जाएगा एक्टर शाहरूथ खान का कहना है कि अब मैं एक दिन में 100 करोड कमाने के बारे में सोच रहा हूँ इस पे लालू जी का कहना है इसके लिए तुमको अभी नेता नहीं अभी नेता बन जाना चाहिए क्योंकि नेतागिरी में गिरी हुई हरकर करके तुम एक दिन में 100 का एक हजार करोड कमा सकते हो चन्नी एक के सभी आर्टिस्पीड में नई वाली जन्जीर के जरेक्टर अपुर्व लाखिया का कहना है कि अगर मैं डिरेक्टर नहीं होता तो कुक होता इस पे सुगनी गुया का कहना है कुक होते तक तुम तो कुक हो कल ही जन्जीर देख के आई हूँ और तुमने ऐसा पकाया है कि बड़े-बड़े कुक भी नहीं पका सकते हैं फिल्मी खबरनामा के बीच में एक जरूरी पंचनामा पंचनामा नहीं है भईया, ऐसे ही किसी का नाम ले लेते हैं जिन्होंने गोपाल गमजिले में पंच देवरी कोई जगर है जहां से उन्होंने फर्माईश किया है कि हम उनकी पसंद के दो गाने सुनाएं तो भईया, दुर्गेश, कुमार, यादोजी, आपकी पसंद के दो गाने सिंग सहब दा ग्रेट फिल्म से वापसी करने वाले सनी देवल का डोला जो है धाई किलो से साठे तीन किलो का हो गया है इस पे एक फिल्मी फैन का कहना है सनी पाजी, आप बीच में गायब क्या हो गय थे? धाई धाई किलो के हीरो आ गय थे और आपके डोले की आज में हम उनको रख लिये थे अब आप आ गये हैं, कल से इनको भगाने का कान शुरू कर गयते है सुनने में आया है कि अब किसिंग सिन नहीं देंगे सैफ और करीना ऐसा कुछ भी नहीं है बोलू रात भर किसिंग सिन किया होंगे सुनने में आया है कि अब बपी लहरी डिरेक्टर और प्रडूसर बनेंगे इस पे नए नवेले स्ट्रगलर का कहना है बपी लहरी अगर प्रडूसर बनते हैं तो पैसा डूबने का कोई चांस नहीं है एक-एक चेन घड़ी उतार लो सब अच्छा हो जाएगा चेन से मजा लोगा चलिए चलते हैं फिल्मी नगरिया और देखते हैं क्या है खबरिया फिल्मी नगरिया की खबरिया के बाद आते हैं अपनी बात पे बात बात कहां करते हैं हम लो तो गाने सुनते हैं भाई इन सब बातों पर ध्यान मत दीजिए सिर्फ गाने पर ध्यान दीजिए और ये गाने हैं गाना नमबर 17, 16 और 15